हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Study 1.2 में। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि kilogram ke sawal को कैसे सॉल्व करते हैं। दोस्तों video को अंत तक देखते रहना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि kilogram ke sawal को कैसे सॉल्व किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर पहला सवाल है, 50 ग्राम का दाम 120 रुपया है तो 1 केजी का दाम कितना होगा। इसमें पूछा है 50 ग्राम का दाम 120 रुपया है तो 1 केजी का दाम कितना होगा। तो 1 केजी का दाम निकालने के लिए सबसे पहले हम 100 ग्राम का दाम निकालेंगे। तो 100 ग्राम का दाम कैसे निकालेंगे, 50 ग्राम के 120 पे है, 100 ग्राम का निकालना था, मतलब इसका डबल कर देंगे, तो ये हो जाएगा 240 रुपया। 100 ग्राम का 240 आ गया। अब 1 केजी का निकालना है तो आपको कुछ नहीं करना है, बस इसके आगे एक जीरो बिठा देंगे, 240 के आगे एक जीरो बिठा देंगे, ये 1 केजी का दाम आ जाएगा। तो 2400 रुपया यानी 2400 रुपया हो जाएगा 1 किलो का दाम। दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। चलिए इसी टाइप के एक और सवाल करते हैं। दोस्तों दूसरा है, 1 केजी का दाम 340 रुपया है तो 50 ग्राम का दाम कितना होगा। इसमें उल्टा पूछा है, पहले वाले में पहले 50 ग्राम था, इस वाले में 1 केजी का दे रखा है और 50 ग्राम का पूछा है। 1 केजी का 340 रुपया दे रखा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, 100 ग्राम का निकालेंगे। तो 100 ग्राम का कैसे निकालेंगे, यहाँ से एक जीरो हटा देंगे, ये हो जाएगा 34 रुपया। 100 ग्राम का 34 रुपया आ गया। अब 50 ग्राम का पूछा है, क्या कर देंगे, इसका आधा कर देंगे, 34 का आधा, 34 का आधा कितना होता है, 17 रुपया। तो 50 ग्राम का दाम आ गया 17 रुपया। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसी टाइप के बेसिक video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और video अच्छी लगी तो video को लाइक कर देना। धन्यवाद।